अरे गीता, तुम मेरे घर आई ये तो बहुत अच्छी बात है। वास्तव में मुझे इंटरनेट के बारे में कई महत्वपूर्ण बातों को समझने में तुमारी मदद की जरूरत है। देखो गीता, जब मुझे ट्रेन से कहीं जाना होता है, तो मुझे बहुत मुश्किल समय का सामना करना पड़ता है। गंटों इंतजार करना पड़ता है। और उसके बाद फिर फसलों की कीमत पता करने के लिए मुझे सरकारी कारेले में घंटों लंबा उबाव इंतजार करना पड़ता है। अरे चाचा, क्या आपके समस्य यही है? यह जटिल नहीं है। आप वास्तव में ट्रेन टिकेट बुक और साथ ही साथ में फसलों की कीमत पता लगाने के लिए इंटरनेट का उपयोग कर सकते हैं। क्या यह समभव है? क्रिपिया मुझे दिखाओ कि मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ। ठीक है, चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि आप अपने घर से ही फसलों की कीमत कैसे पता कर सकते हैं और रेलवे का टिकेट कैसे बुक कर आ सकते हैं। गीता, यह तो बहुत अच्छा है, मैं घर पर बैट कर फसलों की कीमत पता करने के लिए इंटरनेट का उपयोग कर सकता हूँ। निश्चित रूप से चाचा, यह एक जगह है जहां इंटरनेट भारत के किसानों को बहुत ज्यादा मदद कर सकता है। सच में, मुझे समझाईए, मैं अपने लाब के लिए इंटरनेट का उपयोग कैसे कर सकता हूँ। बेशक चाचा, पहले मैं आपको बता दूँं कि भारत का कृशी मंत्राल है किसानों तक पहुँचने के लिए इंटरनेट का उपयोग किस प्रकार कर रहा है। आप देखते हैं कि भारत की 70 प्रतीशत जनसंख्या ग्रामीनिक शेत्रों में रहती है और कृशी और उससे जुड़े अन्य कामों पर निरभर है। इस पोर्टल के माध्यम से किसान थोक उत्पादन के लिए राश्व्यापी बाजार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे लिए तो ये अच्छी खबर है। क्रपिया मुझे दिखाईए कि मैं इस साइट से राज्य के बाजार में चावल के थोक मूलिय कैसे पता कर सकता हूँ। जरूर बस इंचर्णों का पालन करो। पहले AG Market के वेब पेज www.agmarknet.nic.in पर जाएं। यदि आप उत्तर प्रदेश में चावल की कीमत चांचना चाहते हैं। तो प्रदर्शित पेज पर Market Bulletin खंड में निर्दिष्ट वस्तु का तिथिवार मूल्य Date-wise Prices for Specified Commodity लिंक पर क्लिक करें। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा। इस पेज में वर्ष और महीने को चुने जिसके लिए आप फसल की कीमत करना चाहते हैं। उसके बाद आपको राजे के नाम का चैन करने का विकल्प मिलेगा। सूची में आप उस राजे के नाम का चैन करें जिसकी जानकारी आपको चाहिए। यहां हम उत्तर प्रदेश का चैन करें। राजे का चैन करने पर एक और बॉक्स प्रकट होगा। जिसमें आपको जीन्स, कमोडिटी चैन करें। वस्तू की सुची में आप राइस, चावल पर क्लिक करें। एक बार चावल का चैन कर लेने के बाद सब्मिट बटन पर क्लिक करें। अब आप चुने गए माह की विभिन तारीकों के लिए उत्तर प्रदेश के विभिन क्रिशी बाजार में चावल की कीमतों की एक रिपूर्ट देखेंगे। क्या मैं भी इस साइट से बाजारों की सभी चीजों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकता हूँ। जरूर चाचा मैं आपको बताती हूँ कैसे। यदि आप बाजार की सभी चीजों की कीमत जानना चाहते हैं तो आप बुलेटिन खंड के मार्केट वाइज, कमोडिटी वाइज, डेली रिपोर्ट पर क्लिक करें। लिंक पर क्लिक करने पर आपको एक पेज जैसा दिखाया गया है पर ले जाया जाएगा। कैलेंडर से तारिक को चुने, तारिक का चैन करने पर राज्यों की सूची नीचे दिखाई देगी। सूची से राज्य की नाम का चैन करें, यहां पर उत्तर प्रिदेश चुना गया है और फिर सब्मिट बटन पर क्लिक करें स्क्रीन पर बाजारों की एक सूची दिखाई देगी, जिस बाजार की कीमत जानना चाहते हूं, उस बॉक्स को चेक करें फिर आप सब्मिट बटन पर क्लिक करें यदि आप एक से अधिक राज्यों का नाम चैन करना चाहते हैं, तो कंट्रोल बटन को दबाए रखते हुए राज्यों के नाम पर क्लिक करें तब वेब साइट आपके द्वारा चैनित बाजारों की एक विस्तरित रिपूर्ट प्रदर्शित करेंगा अब आप मुझे इस साइट का उप्योग करके पंजाब राज्ये में मक्के की फसल का अधितन भाव पता करके दिखाएं जरूर मुझे कोशिश करने दें झाल झाल बहुत अच्छी बात है, अब आपने सीख लिया है कि क्रॉप मार्केट में अध्यवदिक भाव कैसे प्राप्त करें, आप वेबसाइट पर उपलब्ध अन्य विकल्पों की तलाश कर सकते हैं, आजकल कई वेबसाइट उपलब्ध हैं, जिनके जरीए आप वर्तमान समय के सा साथ भूतकाल के मौसम के बारे में जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं, उनमें से कुछ महत्वपून वेबसाइट हैं, www.weatheronline.in और www.weatherforecastmap.com भारत में भूविज्यान मंत्राले के अंतरगत आने वाला मौसम विज्यान विभाग, मौसम संबंधी परिवेक्षनों और मौसम की भविश्यवानी के लिए जिम्मेदार है, संपून आकडे इसकी वेबसाइट www.imd.gov.in पर सुलब हैं, मैं इस साइट से जानकारी कैसे प रकट होगी, यदि आप हिंदी भाशा में देखना चाहते हैं, तो पेज पर दाई और दिख रहे हिंदी लिंक पर क्लिक करें, यहाँ पर पेज के ऊपर तथा बाई और विभिन जानकारियां दी गई हैं, जिने आप प्राप्त कर सकते हैं, मौसम के बारे में जानने के लि इस पर टाप दें, और फिर अपनी वर्यता के शहर पर क्लिक करें, आप संबंधित वेबसाइट पर पुनह निर्देशित हो जाएंगे, उदाहरन के लिए हम एहमदाबाद राज्य का चैन करेंगे, वेबसाइट के पेज पर बाई और विभिन सेवाएं जैसे मानसून, सी हाँ, मुझे प्रयास करने दें इसी प्रकार होमपेज पर दर्शाय गए लिंकों पर क्लिक करके, आप और जानकारी खोच सकते हैं प्रतेक प्रेश्ण के लिए सही विकल पुचुने सही है, अच्छा प्रयास सही है, अच्छा प्रयास सही है, अच्छा प्रयास गीता, क्या मैं इंटरनेट के द्वारा अपना बिजली वर टेलिफोन के बिल भी भर सकता हूँ? बिलकुल, इस तरह के बिल आप इंटरनेट के द्वारा पर सकते हैं, मैं दिखाती हूँ कि आप कैसे भर सकते हैं उप्योगी सेवाएं जैसे बिजली, पानी, गैस और फोन वे सेवाएं हैं जिनका उत्पादन, ववितरन, स्थापित करना बहुत ही खर्चिला होता है आजकल दुनिया भर में बहुत सारी एजिन्सियां, पेपर रहित बिलिंग वव इलेक्ट्रोनिक भुकतान की सुविधा उपलब्द कराती हैं इसने जीवन को बहुत ही आसान बना दिया है, क्योंकि कोई चाहे ऑफिस में हो या घर पर बिलों का भुकतान ऑनलाइन कर सकता है इलेक्ट्रोनिक भुकतान करने के कुछ फायदे निम्न है, यात्रा वलंबी लाइनों के समय की बचत होती है, बिल्क होने की कोई संभावना नहीं रहती सही नियत तिथी तक बुक्तान किया जा सकता है पूरे 24 घंटे बुक्तान किया जा सकता है बुक्तान करने से पूर्व बिल राशी जाचें बिजली का बुक्तान ओनलाइन करना ज्यादा तर बिजली वितरन कंपनियों के पास बिलों का भुकतान ओनलाइन प्राप्त करने की सुविधा है उदाहरन के लिए यदि आप दिल्ली में रह रहे हैं और BSES राजधानी आपके घर में बिजली सप्लाई कर रही है तो आप BSES राजधानी की वेबसाइट पर जाकर ओनलाइन बिल का भुकतान कर सकते हैं इसी प्रकार संबंधित बिजली वितरन कंपनी की वेबसाइट पर जाकर आप अपने बिजली बिल का भुकतान कर सकते हैं भारत की कुछ बड़ी बिजली वितरन कम्पनिया निमने है। B.S.E.S. दिल्ली बिजली बिल भुकतान करने की ओनलाइन प्रक्रिया। चलो अब मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि आप B.S.E.S. दिल्ली में ऑनलाइन बिजली के बिल का भुकतान कैसे कर सकते हैं। पहले B.S.E.S. दिल्ली की वेब साइट www.bsesdilly.com पर जाएं। अब पेमिंट ऑप्शन पर जाएं और ओनलाइन बुकतान करने के लिए डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग का चैन करें। निर्देशों को ध्यान पूर्वक पढ़ें और विकल्प Pay Now पर क्लिक करें। अब दियेगा इस्थान पर अपना CA नंबर भरें। आप अपना CA नंबर अपने बिजली के बिल की कागज प्रती के दाहिने हाथ के उपरी किनारे पर देख सकते हैं। फिर Go बटन पर क्लिक करें। अब भुकतान प्रिष्ट प्रकट होगा। भुकतान के धंग जैसे debit card या credit card का चैन करें। जब आप चैन कर लें तो भुकतान प्रक्रिया का अनुसरन करें। नोट यदि आप credit card का चैन करते हैं तो आपको अपने credit card का विवरन भरना होगा और बाकी की प्रक्रिया को पूर्ण करना होगा। Net Banking का चैन के जाने की दशा में आपको उस bank का चैन करना होगा जिससे आप अपने बिल का भुकतान करना चाहते हैं। आपको आपके Net Banking साइट पर ले जाया जाएगा जहां पर आपको भुकतान करने के लिए user ID और password भरना होगा। दीदी क्या हम mobile phone को भी online recharge कर सकते हैं। हाँ जरूर ऐसा करने के लिए अपने prepaid mobile को recharge करने के लिए बस निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले recharge it now वेबसाइट पर जाएं। अब mobile विकल्प पर क्लिक करें और उपलब्ध विकल्पों में से सेवा प्रदाता का चैन करें। इसके बाद अपना mobile नमबर लिखें और continue बटन को दबाएं। अब दो विकल्पों में से अपने प्लान के प्रकार का चैन करें और recharge राशी को भरें और फिर continue बटन पर क्लिक करें। अब आपके mobile नमबर से संबंधित जानकारी दिखाई देगी। इसकी पुष्टी करें और तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चैन करें। यदि आप पंजीकृत उप्भोगता हैं और पंजीकरन नहीं चाहते हैं तो continue as guest विकल्प को दबाएं। यदि आप पंजीकृत उप्भोगता हैं तो sign in बटन दबाएं। यदि आप पंजीकृत उप्भोगता नहीं हैं लेकिन अपना पंजीकरन कराना चाहते हैं तो register बटन को दबाएं। यदि आप continue as guest बटन दबाते हैं तो समीप वर्ती सीन प्रकट होगी। अब अपनी जानकारी दर्ज करें और submit बटन दबाएं। अब भुकतान विकल्पों में से किसी एक का चैन करें। अब आपको अपने द्वारा चुने गए बैंक के payment gateway पर पुनह निर्देशित कर दिया जाएगा। अपना यूजर नाम वो password का प्रयोग करके आवश्यक राशी का भुकतान करें। रोहन अब आप www.rechargeitnow.com वेबसाइट का प्रयोग कर आप स्वेम अपना मुबाइल रिचार्ज करें। बिलकुल दीदी। Step 1. Login to Recharge It Now Website Step 2. Select the service provider and enter details Step 3. Select plan type, enter the recharge amount and press Continue button Step 4. Select Continue as Guest Step 5. Enter your mobile details and select payment option Step 6. Select appropriate banks and pay the amount Paytm website का प्रयोग कर postpaid mobile का बिल भुकतान करना हम Paytm website का प्रयोग कर postpaid mobile का बिल भर सकते हैं। बस इन पदों का अनुसरन करें। पहला Paytm website पर जाएं। अब बिल पेमेंट्स टाब पर जाएं और अपने postpaid mobile का बिल भरने के लिए mobile बटन पर क्लिक करें। यहाँ पर आप अपना mobile नमबर भरें। अपना operator चुनें और बिल की राशी दर्ज करें। उसके बाद हैं तो अपना account बनाएं और फिर अपना email ID अत्वा, mobile नमबर और Paytm password का प्रयोग कर sign in करें। अब स्क्रीन पर बाईं और दिये गए विकल्पों में से एक का प्रयोग करते हुए भुकतान करें। जब आप भुकतान पूर्ण कर लेंगे, आप सफलता पूर्वक अपना mobile नमबर रिचार्ज कर लेंगे। गीता, क्या cable TV के बिल का भुकतान भी कर सकते हैं। हाँ चाचा, आप कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कि आप Recharge It Now वेबसाइट का प्रयोग कर DTH को कैसे रिचार्ज कर सकते हैं। पहले www.rechargeitnow.com वेबसाइट पर जाएं। यहां Online Recharge section के तहत तीन विकल्प दिखेंगे। अपना DTH Recharge करने के लिए DTH बटन पर क्लिक करें। फिर अपने सर्विस प्रदाता का नाम अंकित करें। मालने कि हमने सर्विस प्रदाता के रूप में Tata Sky का चैन किया है। अब अपना उभ्भुकता ID नंबर दर्ज करें और Continue बटन पर क्लिक करें। अब Tata Sky प्लान की सार्णी दिखाई देगी। विशिष्ट पैक को सक्रिय करने के लिए Recharge राशी दर्ज करें और फिर Continue बटन को दबाएं। अब DTH से समबंधित जानकारी प्रदर्शित होगी। इसकी पुष्टी करें और उपलब्ध तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चैन करें। यदि आप पंजिकरत उभ्भुकता हैं और पंजिकरन नहीं चाहते हैं तो Continue as Guest विकल्प को दबाएं। यदि आप पंजिकरत उभ्भुकता हैं तो Sign In बटन दबाएं। यद अपनी जानकारी दर्ज करें और Submit बटन दबाएं। अब भुकतान के विकल्पों में से एक का चैन करें। किसी एक विकल्प पर चैन करने के बाद बैंकों की सूची वाला एक Drop Down Box प्रकट होगा। उप्योक्त बैंक का चैन करें और Continue बटन को दबाएं। अब भुकतान का प्रयोक करके आवश्यक राशी का भुकतान करें। मुझे विश्वास है कि अब आप लोगों के लिए अपने बिलों का भुकतान करना और Mobile Phone व केबल TV नेटवर्क रिचार्ज करना आसान होगा। बेशक दीदी, यह बहुत उप्योगी है। हाँ गीता, यह जानकारी निश नहीं एक आप लोगों करें। सही है अच्छा प्रयाज। सही नहीं है क्रिप्या पुन्ह प्रयाज करें। सही है अच्छा प्रयाज। सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज